जय हिंद दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का BA Semester Wala में। आज के इस क्लास में हम लोग कवर करेंगे BA 6th semester sociology paper का नाम है gender and society. ये पेपर कहाँ का है? ये पेपर है आपका महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ का ये क्वेश्चन पेपर है, ठीक है। चलें, इसमें आपके कुल 75 प्रश्न पूछे गए थे। 75 नंबर के आपके, अ, 75 प्रश्न पूछे गए थे और 75 नंबर के आपके थे प्रश्न कुल, ठीक है। 75 में से कितने सही हुए हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर आप लोग बताइएगा, ठीक है। चलें स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। देखते हैं पहला प्रश्न आपका क्या पूछा गया है। यदि आप इस प्रश्न पत्र को 2025, 26, 27, 28 जब भी देख रहे हैं आप इसको देख सकते हैं। आप भारत के किसी भी यूनिवर्सिटी से हो, किसी भी राज्य से हो, ठीक है, आपके लिए यह हमेशा लाभदायक सिद्ध होगा, ध्यान रखेंगे। इसमें पहला प्रश्न आपसे पूछा गया था, समाज द्वारा प्रदत्त किस महिला अधिकार का प्रयोग सबसे अधिक किया जाता है? तो शादी के बाद पति से संबंध बनाना, शादी के बाद माँ बनना, ये दोनों। तीसरा ऑप्शन आपका राइट है पहले का। चलिए दूसरा प्रश्न आपका इसमें क्या पूछा गया था, जेंडर सामान्य रूप से रचित है जबकि सेक्स जैविक रूप से प्रदत्त है, यह कथन किसका कहा जा सकता है? तो यह जो कथन है यह नारीवाद की दूसरी लहर कहा जा सकता है। दूसरा ऑप्शन आपका राइट है दूसरे का। चलिए तीसरा प्रश्न आपका इसमें पूछा गया था, ठीक है। चलिए तीसरा प्रश्न आपका इसमें पूछा गया है, नारीवादी आंदोलन नारी को किस क्षेत्र में संघर्ष की प्रेरणा देते हैं? शोषण के विरुद्ध, उत्पीड़न और दमन, ये चारों, ठीक है। चौथा ऑप्शन आपका राइट है तीसरे का। प्रश्न नंबर 4 आपका पूछा गया था, प्रजननता किस प्रकार की प्रक्रिया है? तो प्रजननता सामाजिक प्रक्रिया है, पहला ऑप्शन आपका राइट है। पांचवा प्रश्न आपका इसमें पूछा गया था, भारत में किस उम्र की अवधि को प्रजनन काल की संज्ञा दी जाती है? तो 20 से 40 वर्ष, चौथा ऑप्शन आपका राइट है पांचवे का। प्रश्न नंबर 6 आपका क्या पूछा गया है, प्रजननता में शामिल किया जाता है, प्रजननता में जन्मित बच्चों को शामिल किया जाता है, पहला ऑप्शन आपका राइट है छठवें का। प्रश्न नंबर 7 आपका इसमें पूछा गया है, आधुनिक युग में महिलाओं के उत्पीड़न में ज्वलंत समस्या बनकर उत्पन्न हुई, तो घरेलू हिंसा, दूसरा ऑप्शन आपका राइट है सातवें का। प्रश्न नंबर 8 आपका पूछा गया है, धार्मिक दृष्टि से किसको अधिक महत्वपूर्ण माना गया है? तो धार्मिक दृष्टि से पुत्र को अधिक महत्वपूर्ण माना गया है। नौवां प्रश्न आपसे पूछा गया था, दहेज प्रथा है एक, दहेज प्रथा एक परंपरा है, चौथा ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर 10 का पूछा गया है, विधवा स्त्री का जीवन होता है तो कठिनाइयों से परिपूर्ण होता है, तीसरा ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर 11 पूछा गया है, जनन क्षमता से तात्पर्य है संतान उत्पन्न करने की क्षमता, ठीक है, पहला ऑप्शन आपका राइट है।
प्रश्न नंबर बारह पूछा गया है, आनर किलिंग से तात्पर्य है। आनर किलिंग से क्या तात्पर्य है? तो सम्मान के लिए परिवार के लोगों द्वारा परिवार के ही किसी सदस्य की हत्या। ठीक है, ठीक है, तीसरा ऑप्शन आपका राइट है बारह का। प्रश्न नंबर तेरह है, हिंदुओं में पत्नी को माना जाता है तो अर्धांगिनी भी माना जाता है, धर्मपत्नी भी और सधर्मचारिणी भी माना जाता है। तो चौथा ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर चौदह आपका क्या पूछा गया है, आनर किलिंग को किस अन्य नाम से पुकारा जाता है? तो आनर किलिंग जो होता है इसको सम्मान हत्या बोलते हैं। ठीक है, पहला ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर पंद्रह आपका क्या पूछा गया है, आनर किलिंग का मुख्य कारण है। आनर किलिंग का मुख्य कारण क्या होता है? भय की भावना होती है, विरोध की भी भावना होती है और अपमान की भी भावना होती है। चौथा ऑप्शन आपका राइट है। चलिए प्रश्न नंबर सोलह क्या है, आनर किलिंग में अधिकतर मारा जाता है तो स्त्रियों को मारा जाता है। ठीक है, दूसरा ऑप्शन आपका राइट है सोलह का। प्रश्न नंबर सत्रह क्या पूछा गया है, नारीवाद के अंतर्गत महिला मताधिकार का समर्थन किसने किया था? तो डॉक्टर प्रभा खेतान ने किया था। तीसरा ऑप्शन आपका राइट है सत्रह का। प्रश्न नंबर अठारह पूछा गया है, घरेलू हिंसा के कारण है पुरुष प्रधानता होती है, स्त्रियों की पुरुषों पर आर्थिक निर्भरता है और अशिक्षा के कारण भी घरेलू हिंसा होता है। चौथा ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर उन्नीस आपका क्या पूछा गया है, निम्नलिखित में से किसके साथ महिला सशक्तिकरण की अवधारणा संबंधित है? तो इन सभी के साथ है भैया, ठीक है, राजनैतिक, आर्थिक और सामाजिक। चलिए प्रश्न नंबर बीस आपका क्या पूछा गया है, दहेज के प्रमुख कारण हैं। दहेज के प्रमुख कारण है कुलीन विवाह, धन का महत्व है और सामाजिक प्रतिष्ठा भी है। चौथा ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर इक्कीस पूछा गया है, आनर किलिंग में अधिकतर केस निम्नलिखित में से किससे संबंधित होते हैं? तो प्रेम विवाह से संबंधित होते हैं। दूसरा ऑप्शन आपका राइट है। चलिए प्रश्न नंबर बाईस आपका क्या पूछा गया है, वह स्त्री विधवा कहलाती है जिसका पति मर गया हो। तीसरा ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर तेईस है आपका, प्रत्यक्ष नारी हत्या है। प्रत्यक्ष नारी हत्या तो नारी शिशु को मार डालना, नारी शिशु को फेंकना, नारी शिशु को त्यागना। चौथा ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर चौबीस है, दहेज न होने के कारण लड़कियों का विवाह हो जाता है अयोग्य लड़कों के साथ। ठीक है, दूसरा ऑप्शन आपका राइट है।
प्रश्न नंबर 25 है, घरेलू हिंसा संरक्षण अधिनियम पूरे देश में लागू किया गया, कब लागू किया गया था? 26 अक्टूबर 2006 को। दूसरा ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर 26 आपका क्या पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा घरेलू हिंसा का रूप नहीं है? तो देखिए जो अपहरण है यह घरेलू हिंसा का रूप नहीं है। बाकी दहेज मृत्यु है, दहेज के कारण लोग मार डालते हैं, ठीक है। यौन उत्पीड़न है, जबरदस्ती संबंध बनाते हैं, पत्नी की पिटाई करना, ठीक है, कि दहेज नहीं मिला इस कारण भी लोग महिलाओं को मारते हैं। तो ये सभी हैं घरेलू हिंसा के रूप, लेकिन अपहरण नहीं है, ठीक है, किसी को किडनैप करना। तो तीसरा ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर 27 क्या है, दहेज निरोधक अधिनियम की असफलता का कारण है अधिनियम का क्रियान्वयन न होना। चौथा ऑप्शन आपका राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर 28 क्या पूछा गया है, भारतीय दंड संहिता की किस धारा में बलात्कार को दंडनीय अपराध घोषित किया गया है? धारा 376 में। प्रश्न नंबर 29 क्या पूछा गया है, दहेज निरोधक अधिनियम किस वर्ष में पारित हुआ? तो जो दहेज निरोधक अधिनियम है 1961 में पारित हुआ था। दूसरा ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर 30 पूछा गया है, ध्यान रखेंगे। चले 30 नंबर प्रश्न पूछा गया है, भारत में स्त्रियों को पुरुषों के समान परिवार की संपत्ति में अधिकार देने का सामाजिक विधान किस वर्ष पास हुआ? 1956 में पास हुआ था। पहला ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर 31 क्या पूछा गया है आपका, भारतीय समाज के संदर्भ में कौन सी दशा घरेलू हिंसा का कारण है? तो पितृसत्तात्मक व्यवस्था है। पहला ऑप्शन आपका राइट है 31 का। प्रश्न नंबर 32 क्या पूछा गया है, भारत में चिकित्सीय गर्भपात अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया था? 1971 में पारित किया गया था। दूसरा ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर 33 पूछा गया है, कार्यस्थल पर महिला उत्पीड़न से संरक्षण अधिनियम पारित हुआ, कब पारित हुआ था? देखिए 2013 में। मैं आपको बता दे रहा हूँ, जो कार्यस्थल में महिला उत्पीड़न से जो संरक्षण अधिनियम है यह लोकसभा में 3 सितंबर को पास हुआ था, 3 सितंबर 2012 को, ठीक है, यह लोकसभा में पास हुआ था। और राज्यसभा में 26 फरवरी को, ठीक है, 26 फरवरी 2013 को राज्यसभा में पास हुआ था। लोकसभा 2012 में और राज्यसभा में 2013। 2012 आपके ऑप्शन में दिया नहीं है, 2013 दिया है। पहला ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। प्रश्न नंबर 34 पूछा गया है, भारत में राष्ट्रीय महिला आयोग की स्थापना की गई, कब की गई? 1992 में, 1992 में। चौथा ऑप्शन आपका राइट है।
प्रश्न नंबर पैंतीस है, पंचायती राज संस्थाओं में स्त्रियों के लिए तैंतीस प्रतिशत स्थान सुरक्षित रखने के लिए एक केंद्रीय अधिनियम पारित हुआ। कब पारित हुआ था? उन्नीस सौ बानवे में, नाइनटीन नाइन्टी टू में। तीसरा ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर छत्तीस क्या पूछा गया है आपका? थर्टी सिक्स नंबर, ठीक है, चलिए ध्यानपूर्वक देखेंगे। भारत में विधवा पुनर्विवाह को कानूनी मान्यता सबसे पहले दी गई, तब कब दी गई थी? तो एक जुलाई उन्नीस सौ छप्पन में दी गई थी, ठीक है। चले एक जुलाई उन्नीस सौ, सॉरी अट्ठारह सौ छप्पन है, ठीक है, अट्ठारह सौ छप्पन है, सॉरी, पहला ऑप्शन आपका राइट है, एक जुलाई है, ठीक है, एक, एक जुलाई अट्ठारह सौ छप्पन में भारत में विधवा पुनर्विवाह को कानूनी मान्यता सबसे पहले दी गई थी। छत्तीस का पहला ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर सैंतीस आपका क्या पूछा गया है? भारत में बाल विवाह निरोध निरोधक अधिनियम सबसे पहले पारित किया गया, कब पारित किया गया था? तो उन्नीस सौ उनतीस में, ठीक है, अट्ठाईस सितंबर को पास हुआ था, अट्ठाईस सितंबर, ठीक है, अट्ठाईस सितंबर उन्नीस सौ उनतीस। प्रश्न नंबर अड़तीस आपका पूछा गया है, घरेलू हिंसा संरक्षण अधिनियम पारित हुआ, कब पारित हुआ था? बताइए आप सभी लोग। बिल्कुल दो हज़ार पाँच, ठीक है, देखिए दो हज़ार छह दिया नहीं, दो हज़ार पाँच आपका राइट आंसर होगा। प्रश्न नंबर उनतालीस क्या पूछा गया है आपका, किस वर्ष को अंतर्राष्ट्रीय महिला वर्ष के रूप में घोषित किया गया? उन्नीस सौ पचहत्तर, दूसरा ऑप्शन आपका राइट है। देखिए ऐसा जो ये वाला प्रश्न है, प्रश्न नंबर अड़तीस, थर्टी एट वाला, ये क्या होता है, कभी-कभी दो हज़ार छह दे देता है तो दो हज़ार छह आपका राइट रहता है। जो घरेलू हिंसा संरक्षण अधिनियम दो हज़ार पाँच इसका पूरा नाम है, ठीक है, घरेलू हिंसा संरक्षण अधिनियम, घरेलू हिंसा संरक्षण अधिनियम इसमें दो हज़ार पाँच होता है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। तो दो हज़ार पाँच आपका राइट आंसर है चौथा, ठीक है। चले मैंने कई बार ये आपको बता दिया है, क्वेश्चन पेपर जब भी मैं सॉल्व कराता हूँ आपको बताता हूँ, मॉडल पेपर में भी आपको बता देता हूँ क्लास में, ठीक है। चले कोई बात नहीं है। जेंडर शब्द का प्रयोग किसके सामाजिक सांस्कृतिक विभेद को दर्शाने के लिए होता है? तो पुरुषों और महिलाओं के, ठीक है, चौथा ऑप्शन आपका राइट है चालीस का। प्रश्न नंबर इकतालीस आपका क्या पूछा गया है, भारतीय समाज है पितृसत्तात्मक व रूढ़िवादी समाज है, पहला ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर बयालीस क्या है, महिलाओं के साथ किस क्षेत्र में भेदभाव किया जाता है? तो महिलाओं के साथ सामाजिक क्षेत्र में, आर्थिक क्षेत्र में और पारिवारिक क्षेत्र में, ठीक है, चौथा ऑप्शन आपका राइट है। लेकिन जब से मोदी जी आए हैं, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, हर क्षेत्र में महिलाएं आगे हैं, पुरुष पीछे होते चले जा रहे हैं। प्रश्न नंबर तिरालीस क्या है, भारतीय समाज में उच्च स्थिति किसे प्राप्त है? तो उच्च स्थिति पुरुषों के प्राप्त है। चौवालीस नंबर प्रश्न है, समाज में जनसंख्या का आधा भाग किसका पाया जाता है? तो आधा पुरुष का होता है और आधा महिलाओं का होता है, ठीक है, चौथा ऑप्शन आपका राइट है।
प्रश्न नंबर 45 क्या है, भारत में लैंगिक विषमता संबंधित व्यवहारों की सीख व्यक्ति को प्राप्त होती है, तो समाजीकरण की प्रक्रिया द्वारा प्राप्त होती है। चौथा ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर 46 आपका क्या पूछा गया है, जब किसी समाज में पुरुषों की अपेक्षा स्त्रियों को या स्त्रियों की अपेक्षा पुरुषों को दूसरे से अधिक श्रेष्ठ माना जाता है तो इसे कहा जाता है, तो इसे लैंगिक विषमता बोलते हैं, ठीक है, जेंडर इनइक्वालिटी। तीसरा ऑप्शन आपका राइट है। ये प्रश्न हर एग्जाम में हर कॉलेज में पूछा है, ठीक है, बहुत ही फेमस है। आज महिलाएं कैसी भूमिका निभा रही हैं, तो ये दोहरी भूमिका निभा रही हैं, ठीक है। चलिए तीसरा ऑप्शन आपका राइट है। 48 नंबर प्रश्न है, सामाजिक स्तरीकरण में महिलाओं को कौन सा स्थान प्राप्त है? दूसरा स्थान प्राप्त है। चलें निम्न, ठीक है, दूसरा ऑप्शन आपका राइट है, निम्न। जनसंख्या अध्ययन की नवीन शाखा है, जनसंख्या अध्ययन की नवीन शाखा जननांकिकी है। तीसरा ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर 50 है, किस धर्मशास्त्र में यह कहा गया है कि स्त्रियों को बचपन में पिता के संरक्षण में, युवावस्था में पति के तथा वृद्धावस्था में पुत्र के संरक्षण में रहना आवश्यक है? मनुस्मृति में कहा गया है। पहला ऑप्शन आपका राइट है। ये मैंने कई बार पढ़ा चुका है क्वेश्चन, ठीक है। चलिए, किसके अनुसार समाज में महिलाओं के साथ अतीत में हुए अन्याय की क्षतिपूर्ति मिलनी चाहिए? उग्र नारीवाद के अनुसार। चौथा ऑप्शन आपका राइट है 51 का। चलिए प्रश्न नंबर आपका 52 पूछा गया है, उदारवादी नारीवाद किस दशक में लोकप्रिय रहा? 1950-60 तक। चौथा ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर 53 क्या है, किसके प्रयास से महिलाओं के लिए शिक्षा, स्वास्थ्य एवं कल्याण से संबंधित विधान बनाए गए? तो उग्र नारीवाद, तीसरा ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर 54 पूछा गया है, रेडिकल नारीवाद संगठन का निर्माण कहाँ हुआ? तो इसका निर्माण अमेरिका में हुआ, ठीक है, दूसरा ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर 55 क्या है, घरेलू हिंसा से तात्पर्य है, घरेलू हिंसा से तात्पर्य क्या है? तो ये सभी है, ठीक है, आप लोग पढ़ लीजिएगा। चौथा ऑप्शन आपका राइट है 55 का। प्रश्न नंबर 56 क्या पूछा गया है, 56, चलिए ध्यान रखेंगे, घरेलू हिंसा में शामिल है, तो घरेलू हिंसा में सभी शामिल है, दहेज संबंधी मृत्यु हो, पत्नी को पीटना, लैंगिक दुर्व्यवहार, ठीक है, चौथा ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर 57 क्या है, 57 नंबर प्रश्न है, देश की उन्नति तभी संभव है जब हो। तो देखिए देश की उन्नति तभी संभव होगी जब समाज की उन्नति होगी, महिलाओं की उन्नति होगी, आर्थिक विकास होगा, सांस्कृतिक विकास होगा, तभी देश की उन्नति होगी। चारों ऑप्शन मुझे सही लग रहे हैं, आपको कौन सा ऑप्शन इसमें राइट होगा ये आपके यूनिवर्सिटी के ऊपर डिपेंड करता है। इसमें सबसे ज़्यादा बेस्ट आंसर तीसरा लग रहा है, आर्थिक विकास, ठीक है। बाकी अब देखिए आगे, यह आपके यूनिवर्सिटी पर डिपेंड होता है, ठीक है। बलात्कार है, बलात्कार क्या है? किसी पुरुष द्वारा स्त्री से उसकी इच्छा के विरुद्ध, ठीक है, संभोग करना, ये चौथा ऑप्शन आपका इनकरेक्ट है। बलात्कार के किसी पुरुष द्वारा स्त्री, किसी स्त्री से उसकी इच्छा के विरुद्ध, हाँ ठीक है, विरुद्ध है, ठीक है, विरुद्ध है, तो चौथा ऑप्शन आपका राइट है। चलिए प्रश्न नंबर उनसठ आपका क्या पूछा गया है? यत्र नार्यस्तु पूज्यन्ते रमन्ते तत्र देवता, विचार किस विचारक के हैं? ये मनु के विचार हैं। दूसरा ऑप्शन आपका राइट है उनसठ का। चलिए प्रश्न नंबर साठ क्या पूछा गया है? भारत में महिलाओं की हत्या का सबसे प्रमुख कारण है, तो अवैध संबंध है, लंबी बीमारी है, घरेलू झगड़े हैं। चौथा ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। चलिए प्रश्न नंबर इकसठ क्या पूछा गया है? कार्यशील महिलाओं को निम्न श्रेणी में बांटा गया है। घरेलू कार्यशील महिलाएं होती हैं, नौकरी पेशा और श्रमिक महिला भी होती हैं। चौथा ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर सिक्सटी टू क्या है? अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस भारत में मनाया जाता है आठ मार्च को। तीसरा ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर तिरसठ पूछा गया, भारतीय हिंदू समाज में विधवाओं को किस प्रकार के वस्त्र पहनने की प्रेरणा दी है? श्वेत वस्त्र है। दूसरा ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर चौंसठ पूछा गया है, नर या मादा अथवा स्त्री या पुरुष की लिंगीय भेद का क्या आशय होता है? तो इसका आशय होता है जनन क्षमता, लैंगिक संबंध और लैंगिकता। चौथा ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर पैंसठ क्या पूछा गया है? भारतीय पुरुष प्रधान समाज में नारी के वस्तुकरण की अवधारणा का प्रमुख कारण क्या है? ठीक है, प्रमुख कारण है धार्मिक रूढ़ी है, रूढ़ियाँ हैं और नारी की अशिक्षित होना, आर्थिक गुलामी। तो चौथा ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर छाछठ, सिक्सटी सिक्स है, छाछठ, आज परिवार, समाज, जाति और व्यवसाय के आधार पर नारी के किस प्रारूप में बदलाव आया है? तो नारी के स्वतंत्रता में बदलाव आया है, फ्रीडम में। चौथा ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर सिक्सटी सेवन है, स्त्री या पर्दे में रहना, ठीक है, सॉरी, स्त्री का पर्दे में रहना लोकतंत्र के विरुद्ध है, ये विचार किसके हैं? संयुक्त राष्ट्र का मानवाधिकार आयोग। चौथा ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर सिक्सटी एट है, यौनवाद से क्या तात्पर्य है? महिलाओं को केवल यौन पदार्थों की भांति मानने की अभिवृत्ति। दूसरा ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर उनहत्तर है, मीडिया ने महिलाओं के किस रूप को प्रस्तुत किया है?
सामाजिक, ग्लैमरस, आधुनिक और दृढ़, ये चारों ऑप्शन मुझे राइट सही लग रहे हैं, ठीक है। इसमें राइट आंसर क्या होगा ये आपके यूनिवर्सिटी पर डिपेंड करता है। तो हंड्रेड परसेंट मुझे आधुनिक लग रहा है तीसरा ऑप्शन, ठीक है। बाकी अब देखिए आपके यूनिवर्सिटी के ऊपर डिपेंड है। चलें प्रश्न नंबर सत्तर क्या है, आधुनिक भारतीय परिवार में महिलाओं की परिवर्तित अवस्थिति को निम्नलिखित में से किससे सही प्रकार से बताया जा सकता है? तो देखिए इसमें पहला और तीसरा ऑप्शन आपका सही लग रहा है, ठीक है, क्योंकि इसका राइट आंसर पहला और तीसरा लग रहा है, महिलाओं द्वारा परिवार के मुखिया बनना और महिलाओं की बढ़ती हुई आर्थिक स्थिति, ठीक है। चलें राइट आंसर क्या होगा आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं। प्रश्न नंबर इकहत्तर क्या है, रेडिकल नारीवाद के अनुसार महिला उत्पीड़न किस प्रकार की समस्या है? तो महिला उत्पीड़न सामाजिक समस्या है, पहला ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर सेवेंटी टू है, मातृवंशी एवं पितृवंशी परिवारों का आधार है, तो पति पत्नी आवास है, पहला ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर सेवेंटी थ्री क्या पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा लिंग समता से संबंधित है? तो सामाजिक संबंध है, दूसरा ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर चौहत्तर क्या पूछा गया है, लिंग संबंधी आयामों के अध्ययन हेतु किस तत्व का विश्लेषण किया जाता है? नारी शरीर का या फिर समाज में लिंग केंद्रीयता का? दूसरा ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर पचहत्तर पूछा गया है, आधुनिक युग में नारियों के साथ अधिकांशतः किस प्रकार का व्यवहार किया जाता है? शोषण, भेदभावपूर्ण और प्रताड़ना, तो ये सभी हो जाएंगे। चौथा ऑप्शन आपका राइट है प्रश्न नंबर पचहत्तर का, ठीक है। चलिए ये रहे आपके सेवेंटी फाइव क्वेश्चन। आप लोगों ने जो प्यार और सपोर्ट दिया है इसके लिए आप लोगों का तहे दिल से धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।